Kolkata Case में एक नई खबर निकल के आ रही CBI के जांच के बाद। अब यहाँ पे वो चार लोग कौन स्टाफ थे जो कॉलेज के थे, जिन लोगों ने लास्ट टाइम यहाँ पर जो कि लड़की को देखा था। अब यहाँ पर देखिए संजय राय और उसके साथी तो यहाँ पे पकड़े गए हैं सीसीटीवी के कैमरे के नज़र में, लेकिन उसके अलावा भी चार स्टाफ थे कि दस स्टाफ थे कि पंद्रह स्टाफ जिसको उसने लास्ट टाइम लड़की को देखा गया है। अब वहाँ पे देखिए कॉलेज के प्रिंसिपल ने यहाँ पर तो जा रहा जो कि मामला है वो दबाने की कोशिश करी है, लेकिन अब वहीं बड़ी खबर निकल के आ रही CBI की तरफ से। कुछ तो यहाँ पे जो कि कांड को छुपाया जा रहा है, कुछ को यहाँ पे राजनीतिक बना करके इस मुद्दे को पूरा से सुलझाने के लिए लोग निपट चुके हैं। क्योंकि देखिए जो केस है पूरा ऑल ओवर इंडिया सबको पता है और कहीं ना कहीं इस बेटी और बहन के साथ गलत हुआ है। आपकी बहन बेटी होती तो आप क्या करते? और बताइए अब तक यहाँ पे पंद्रह दिन केस होने को आ चुके और CBI की अभी भी फाइनल यहाँ पर जो कि पंद्रह लोगों का जो हर चीज़ वहाँ पे मिला था, अभी उन लोगों का सारा यहाँ पे कंफर्म नहीं हो पा रहा है और यहाँ पे चार लोग को जो कि अभी संदेह में लिया गया है। लेकिन वहीं आपको बता दें कि जो भी यहाँ पे कॉलेज में स्टाफ है, कहीं ना कहीं उन स्टाफों में से कुछ लोग यहाँ पे तो मिले भगत हुए हैं, क्योंकि देखिए उस केस को इतना कर करके दबाया जा रहा है कि यहाँ की बातें उभर ना सके। क्योंकि संजय रॉय के अलावा और भी वहाँ पे कॉलेज को प्रिंसिपल मिले हैं और उसके बाद कुछ स्टाफ भी यहाँ पे बातें उनकी आ रही। आप लोगों ने बहुत सारी जो कि म्यूजिक क्लिप आप सुनेंगे, जो कि ऑडियो क्लिप रही होगी इन लोगों के बीच में जो बातें होती थी, जहाँ पे चार लोग और दस लोग की बातें हो रही थी कि कोई लड़ाई कर रहा था और कोई किसी ने यहाँ पे संजय राय को भेजा है और संजय राय बाहर जो दो राउंड मारता है और उसका एक दोस्त रहता है। बहुत सारी आप लोगों ने क्लिप सुनी है, लेकिन सच्चाई तो यही है ना कि इस बहन के साथ जो हुआ है दरिया दिंदरी, वो किसी और के साथ ना हो, क्योंकि उसी के लिए तो सब लोग इंसाफ मांग रहे हैं। आखिर अब तक स्टाफ क्यों नहीं पकड़ा गया? अब ये आप बताइए कि जब वहाँ पर ऐसा कांड हो रहा है उसके बिहान भर वहाँ पर जो कि कॉलेज के जो है बगल में ही वहाँ पे खुदाई का काम, तोड़फोड़ का काम चलने लगता है, ये कहाँ तक बर्ताव है? ये तो नहीं होना चाहिए, ये तो स्टाफ वाले वहाँ पे रोक सकते हैं ना। आखिर उस बिल्डिंग में काम करने की क्या जरूरत है उस कॉलेज में, जब ऐसा कुछ हुआ है और वहीं के बगल में कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उसको पूरा का पूरा इस भावनाओं को जो है इस केस को पूरा का पूरा दबाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन आप लोग नहीं रुकिए, क्योंकि जब तक आप लोग अपना फीडबैक कमेंट्स में नहीं देंगे और जब तक सभी को वीडियो को शेयर नहीं करेंगे तब तक यहाँ पे सच्चाई सामने नहीं आएगी। और कहीं ना कहीं CBI यहाँ पर सच्चे मामले को तो लाएगी ही लाएगी और वहाँ पे जो भी कातिल हैं उनको यहाँ पे फांसी की सजा होनी चाहिए। तो और भी सारी अपडेट हम आपको अपने चैनल के माध्यम से देंगे, लेकिन जो भी कोलकाता में हुआ वो सही नहीं हुआ है। किसी की बहन बेटी है तो उनकी इज्जत यहाँ पर है। लेकिन आप लोग का क्या फीडबैक है अपना आप लोग कमेंट्स करेगा और चैनल को सब्सक्राइब करके अपनी राय जरूर दें।